राज्य स्तरीय महात्मा गांधी प्रतियोगिता में आप सभी का स्वागत है। यह तृतीय वीडियो महात्मा गांधी जी के जन्म से लेकर के उनके मृत्यु तक का संक्षेप में प्रस्तुतिकरण है। राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में प्रथम, द्वितीय और तृतीय आने वाले विद्यार्थियों को पुरस्कृत किया जाएगा, इसलिए आप इसको देखिए और पेपर को दीजिएगा। हाँ, एक सूचना ज़रूर आपको बता दें कि इस चैनल पर आपके लिए पेपर संबंधी विभिन्न जानकारी, आईएमपी क्वेश्चंस एवं अन्य प्रतियोगिताओं की जानकारी भी दी जाती है, तो आप इसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आइए देखते हैं, महात्मा गांधी जी ये हैं जो कि आपको लंगोटी में देखते थे, देखते हैं अभी वर्तमान में फोटो नोट वगैरह पर जो है, पर वास्तविकता में ये बैरिस्टर हैं। यानी आज़ादी के पहले जब लोग एक शहर से दूसरे शहर जाने में डरते थे, ये लंदन जाकर बैरिस्टर बने थे। ये उनकी माता हैं पुतलीबाई और पिता करमचंद गांधी जो कि दीवान भी थे। ये उनके चार बेटे हैं। आइए चलते हैं कि इनका थोड़ा सा संक्षेप में परिचय देखते हैं। तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर परीक्षा संबंधी, कंपटीशन संबंधी, चाहे एयरफोर्स में जाना हो, नीट की तैयारी हो या अन्य कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन की तैयारी हो, इस चैनल पर जानकारी मिलती रहती है। पुराने पेपर, नए पेपर जिनमें आपको भविष्य में परीक्षा में हेल्प मिलेगी, वो इसमें मिलते रहते हैं, विभिन्न टीचर्स बताते हैं। अब देखते हैं करमचंद गांधी और पुतलीबाई के सबसे छोटे बेटे, क्योंकि करमचंद गांधी और पुतलीबाई इस जोड़े के चार पुत्र पुत्रियां थी, तीन पुत्र और एक पुत्री। उनमें सबसे छोटे थे मोहनदास करमचंद गांधी। आपको पता हो तो कमेंट में उनकी बहन का नाम लिखिएगा। और उनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात में, गुजरात सब बता देते हैं, पर काठियावाड़ जिला जो है और उसमें पोरबंदर में हुआ, इसमें कन्फ्यूजन होता है, तो काठियावाड़ के पोरबंदर में हुआ। इनके पिता करमचंद पहले पोरबंदर और बाद में राजकोट के दीवान रहे, पहले पोरबंदर और फिर राजकोट। माता पुतलीबाई एक धर्मपरायण महिला थीं और गांधी जी को उन्हीं से धर्म आदि की प्रेरणा मिली। और वो गांधी जी या इनके माता पिता उपवास करते थे, धार्मिक थे, नियम संयम से रहते थे और यही कारण है कि इनके बेटे यानी गांधी जी भी यही रहे। गांधी जी का जो विवाह हुआ वह तेरह वर्ष की यानी किशोरावस्था की उम्र में ही, जिस वर्ष अभी बच्चे छठवीं सातवीं में होते हैं उस समय इनका विवाह हो गया था। और व्यापारी गोकल दास जी की पुत्री कस्तूरबा से इनका विवाह हुआ था। उस समय कस्तूरबा इनसे कुछ महीने बड़ी थी। कस्तूरबा गांधी आयु में छः मास बड़ी थी, ठीक है, छः महीने। लोग कस्तूरबा गांधी को बा कह के बुलाते थे। जो बालक मोहनदास जी की प्रारंभिक शिक्षा कहाँ पर? पोरबंदर और राजकोट में हुई और बाद में शिक्षा पढ़ते हुए लेते हुए उन्हें पुरस्कार भी मिले। पुरस्कार के साथ साथ अतिरिक्त दोहरी प्रोन्नति मिली। काठियावाड़ और सोरठ डिवीजन का प्रतिभावान छात्रों ने, क्योंकि परीक्षाएं आदि होती तो उसमें ये टॉप करते, इसके कारण से प्रतिभावान छात्र होने के कारण से इन्हें दो बार चार और दस रुपये महीने की छात्रवृत्ति मिली। उस समय चार और दस रुपये बहुत महत्वपूर्ण होते थे। वर्ष अठारह सौ सतासी में अठारह वर्ष की आयु में मोहनदास ने मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण की। मैट्रिक पास करने के बाद अठारह सौ सतासी सितंबर उच्च शिक्षा प्राप्त करने हेतु कहाँ चले गए? ये लंदन चले गए सितंबर अठारह सौ सतासी में। और चार वर्ष के अंदर ही, चार वर्ष हो नहीं पाए उसके अंदर ही दस जून अठारह सौ इक्यानवे को बार के लिए अर्ह हो गए, यानी बैरिस्टर बन गए। जो उच्च शिक्षा प्राप्त करने गए थे, उच्च शिक्षा थी बैरिस्टर की, वकील बनने की, जज से संबंधित, न्याय से संबंधित बन गए। और जो वकीलों का एक काउंसिल होती है उस बार के ये सदस्य बन गए, अर्ह हो गए। ग्यारह जून को उच्च न्यायालय में इन्होंने पंजीकरण भी कर लिया, यानी वहाँ कोर्ट केस आदि लड़ सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब बात आगे चलती है, अप्रैल अठारह सौ तिरानवे की है, लंदन से आ चुके हैं। गांधी जी को दक्षिण अफ्रीका स्थित नेटाल में एक सबसे धनी भारतीय व्यापारी सेठ अब्दुल्ला की सेवा में बुलाया गया भारत से, कि सेठ अब्दुल्ला जो हैं, ये चूँकि पिछले वीडियो में वर्णित है तो ज़्यादा इस पर चर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। वो अफ्रीका पहुंच जाते हैं और उन्होंने ये फील किया कि जो वहाँ के अफ्रीका में जिनका राज है गोरे अंग्रेज़ों का, वो वहाँ के लोगों से दुर्व्यवहार कर रहे हैं। तो वहाँ पर भी इनको लगता है कि हमें कुछ करना चाहिए। वहीं पर एक पुस्तक पढ़ते हैं टॉलस्टॉय की, the kingdom of God is within. इसके साथ इनके लिए जो श्रीमद रायचंद्र जी हैं उनकी पुस्तकें भी ये पढ़ते थे और वहाँ अफ्रीका के गुजराती लोगों को श्रीमद रायचंद्र की पुस्तकें पढ़ने की सलाह देते थे। ये इसके बाद देखते हैं अपने मुवक्किल के मुकदमे सौहार्दपूर्ण निपटाने के बाद, यानी सेठ अब्दुल्ला के मुकदमे उन्होंने निपटा दिए और अठारह सौ चौरानवे में घर लौटने का निश्चय किया। किंतु तभी क्या देखते हैं कि एक समाचार वहाँ पर प्रकाशित हुआ, उसमें एशियाई आप्रवासी, यानी जो वहाँ पर लोग रह रहे हैं वहाँ के नहीं हैं, तो जो वहाँ रह रहे हैं ऐसे अप्रवासी जो थे उनके विरुद्ध कोई विधान बन रहा है, विधान यानी कोई नियम बन रहे हैं, कोई कानून बन रहा है अफ्रीका में रहने वाले लोगों के विरुद्ध। तो वो कानून में क्या-क्या हो रहा था? सबसे पहले मत डालने नहीं मिलेगा, वोट नहीं डाल सकते। भौतिक बिलगाव क्या होता है, अगर दो चार लोगों को शादी विवाह आदि की अनुमति होती है तो वो एक साथ रहने लगते हैं। तो उस समय की सरकार ये मानती थी कि अगर दो लोग लड़के लड़की की शादी हो जाएगी तो अपने परिवार में व्यस्त हो जाएंगे और फिर ये काम कम करेंगे क्षेत्र के लिए। तो ये भौतिक बिलगाव यानी परिवार आदि को नहीं बसने देना। इसके बाद परंपरागत भारतीय विवाहों का निष्प्रभावन, विवाहों को निष्प्रभावी करना और पद पर लगाने की बातचीत की गई, यानी काम पर लगे रहो, मजदूरी करो और अन्य कार्यों में केवल काम वाले गुलाम माना गया। इस अपेक्षा से इन्हें जैसी ये खबर पड़ी तो इन्होंने सोचा कि मुझे अब दक्षिण अफ्रीका में रहना है। दक्षिण अफ्रीका अफ्रीका का ही एक देश है।
और उन्होंने 20 वर्ष तक वहाँ रहकर संघर्ष किया, अठारह सौ चौरानवे से लेकर के 1914 तक, 20 वर्ष तक, केवल इस बात के लिए कि वहाँ के लोगों से अन्याय हो रहा है। उन्होंने सार्वजनिक सभाओं, प्रेस, शिष्टमंडलों के माध्यम से स्थानीय तथा साम्राज्यवादी सरकारों के समक्ष लगातार एक संवैधानिक आंदोलन चलाया। 30 जून 1914 को सरकार झुकी, झुक गई 30 जून 1914 को और एक समझौते पर हस्ताक्षर किया। अब मतलब वहाँ की सरकारों ने इनकी बात भी मान ली, तो फिर उन्होंने सोचा कि अब अपने देश वापस चला जाए। तो 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत आने पर उन्होंने अहमदाबाद में कोचराव में सत्याग्रह आश्रय की स्थापना की। अभी 1915 में जब ये वापस आए तो उन्होंने भारत के गुजरात प्रदेश के अहमदाबाद के पास में ही कोचराव या साबरमती नदी के किनारे सत्याग्रह आश्रम की स्थापना करी। और सबसे मूल बात यहाँ सत्याग्रह नाम क्यों और यहाँ क्या होता था, तो उसमें यह था कि उन्होंने अपने अनुभवों के आधार पर आश्रम वासियों के लिए कुछ नियम बनाए। उनमें क्या नियम थे? मूल उनका था कि सत्य बोलना और अहिंसा से रहना, किंतु ईश्वर, इन्हें ईश्वर में विश्वास किए बिना प्राप्त करना संभव नहीं था। यानी सत्य और अहिंसा का पालन करो, पर ईश्वर में विश्वास होना चाहिए। और ईश्वर में विश्वास बना रहे, इसके लिए आश्रम में, सत्याग्रह आश्रम में प्रातः और सायंकाल क्या होता थी, प्रार्थनाएं होती थी। और ये प्रार्थनाएं इन्होंने जीवन भर की, चाहे किसी भी स्थान पर ये हों। अंत में पता चलेगा कि इनने सबसे अंतिम प्रार्थना कब और कहाँ की थी। भारत में ब्रिटिश शासन को समाप्त करने संबंधी अपने प्रथम लक्ष्य, इनके लक्ष्य थे, पहला लक्ष्य क्या था? भारत में ब्रिटिश शासन को समाप्त करना। और दूसरा था मिशन, इनका दूसरा लक्ष्य था अस्पृश्यता को यानी छुआछूत को दूर करना। उनको विश्वास था, उनका विश्वास था गांधी जी का कि अस्पृश्यता मनुष्य की मानवता का तिरस्कार है, यानी छुआछूत करना ये ठीक नहीं है। इस प्रकार से और भी बुराइयां थीं, जैसे बाल विवाह, इनका स्वयं हुआ, देवदासी प्रथा, ये बहुत बड़ी प्रथा थी कि लड़कियों का मंदिर आदि के लिए दान दे देना, और फिर वहाँ बताते हैं कि आसपास के लोग उनसे खूब काम करवाते थे। विधवा के प्रति कठोर व्यवहार तथा सामान्यतः महिलाओं पर अत्याचार को समाप्त किए जाने की आवश्यकता थी। दो मुख्य मिशन थे, आज़ादी और अस्पृश्यता को दूर करना, साथ में इन बातों पर भी सोचा गया। अब आगे क्या होता है, सितंबर 1920 में गुजरात राजनीतिक सम्मेलन में एक बहुत बड़ी बात हुई कि गुजरात में एक राजनीतिक सम्मेलन हुआ कांग्रेस का, वहाँ प्रस्तुत हुआ क्या, असहयोग आंदोलन प्रस्तुत हुआ। कलकत्ता में आयोजित कांग्रेस के अधिवेशन में इसे स्वीकृत किया गया। स्वीकृत किसको किया गया? असहयोग आंदोलन को।
जो कि असहयोग आंदोलन की प्रस्तावना थी। अब इसके प्रस्ताव को विजय राघवाचार्य की अध्यक्षता में नागपुर में हुए कांग्रेस के अधिवेशन में अनुमोदन के लिए पुनः प्रस्तुत किया गया। यानी कोलकाता और नागपुर दोनों के अधिवेशन में असहयोग आंदोलन की बात रखी। असहयोग आंदोलन के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं पिछले वीडियो में। इस अधिवेशन में कांग्रेस का स्वराज की प्राप्ति का लक्ष्य निर्धारित किया गया। आगे क्या होता है? आगे गांधी जी इस आश्रय से उन्होंने असहयोग आंदोलन किया और इसमें सबसे मुख्य बातें थीं कि आप हिंदी बोलें, यानी हिंदी से अर्थात जहाँ जिसकी मातृभाषा वह बोलें। इसके साथ साथ अंग्रेजी राजभाषा तथा ब्रिटिश शासन द्वारा जो चलाए जा रहे न्यायालय हैं, स्कूल कॉलेज, उनका बहिष्कार करें। लोग वितराणी यानी विदेशी कपड़े उनको ना पहनें और अपनी ही चीज़ों का प्रयोग करें जो अपने देश में बनी हैं। अपनी मातृभाषा बोलें, हिंदी नहीं, यहाँ मातृभाषा समझना है। आदि इन्होंने असहयोग आंदोलन के तहत कार्यक्रम चलाए। विवादों से निपटने के लिए वितराणी न्यायालय में जाने की बजाय सबसे मुख्य बात कही कि आपका विवाद होता है तो आप जो सरकारी ब्रिटेन के न्यायालय उनमें मत जाइए, अपना भारतीय मध्यस्थता बोर्ड की स्थापना कीजिए। एक अग्रणी योद्धा होने के नाते उन्होंने उस समय असहयोग आंदोलन के समय पर वायसराय लॉर्ड इरविन को यह अंतिम चेतावनी दी। ये वही लॉर्ड इरविन है जिन्होंने जिन्होंने पूना पैक्ट आदि के संबंध में बात हुई थी। ये वर्णन पिछले वीडियो में है। उन्होंने चेतावनी दी और नमक कानून को यथाशीघ्र वापस लेने की, पर उन्होंने नहीं लिया तो इन्होंने 12 मार्च 1930 को विशाल हुजूम के साथ चौकी, तटवर्ती चौकी दांडी की 200 मील की पदयात्रा पर निकल पड़े। ये पिछली वीडियो में वर्णन है कि 200 मील की यात्रा पर निकले और 6 अप्रैल 1930 को एक छोटे से गड्ढे में जमा चुटकी कर प्राकृतिक नमक का, को लेकर के नमक कानून तोड़ा। अब इससे क्या हुआ, जब इतने सारे लोगों ने उनको सपोर्ट किया तो नमक जब तोड़ा और उन्होंने बोला कि इसे लेकर मैं अंग्रेजी हुकूमत की नींव हिला रहा हूँ, तो पुलिस ने गांधी जी के शिविर पर धावा बोलकर उन्हें गिरफ्तार किया। उन्नीस सौ इकतीस में महात्मा गांधी जी को रिहा कर दिया। रिहा होने के बाद वायसराय जो लॉर्ड इरविन थे उनसे बातचीत हुई। बातचीत के परिणाम बाद एक समझौता हुआ, गांधी इरविन समझौता। इस समझौते की मुख्य विशेषता नमक कानून संबंधी जो थी कि जो तटीय क्षेत्र हैं समुद्र आदि के, वहाँ पर लोग नमक बना सकते हैं और बेच सकते हैं, उन पर कोई कानून आदि कोई कर नहीं लगेगा, कानून तो रहेगा, कर नहीं होगा। शांतिपूर्ण धरने में कोई हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। तीसरी, राजनीतिक बंदियों को छोड़ दिया जाएगा, यानी जो लोग गिरफ्तार किए गए थे दांडी मार्च के दौरान, सभी अध्यादेशों को वापस लिया जाएगा, जो कानून बनाए गए हैं उनको वापस लिया जाएगा। और कांग्रेस लंदन में होने वाले दूसरे गोल सम्मेलन में भाग, गोलमेज सम्मेलन, दूसरा गोलमेज सम्मेलन जो कि लंदन में हुआ था, उसमें कांग्रेस भाग लेगी, ऐसा ये डिसीजन हुआ गांधी इरविन समझौते में। आगे क्या होता है, 14 जुलाई 1942 को कांग्रेस कार्यकारिणी समिति ने वर्धा में, वर्धा नाम के स्थान में क्या किया, Bharata chhodo andolan का संकल्प लिया।
वर्धा में ध्यान रखना, Bharata chhodo andolan 1942 में 14 जुलाई। इसके बाद 8 अगस्त 1942 को गांधी जी ने बॉम्बे में, 8 अगस्त 1942 बॉम्बे में वर्धा में प्रस्ताव और बॉम्बे में करो या मरो का आह्वान किया। गांधी जी ने भारतीयों से कहा कि वे स्वयं को स्वतंत्र देश के स्वतंत्र नागरिक समझें। क्या कहा? स्वयं को स्वतंत्र देश के स्वतंत्र नागरिक समझें। ये 8 अगस्त 1942 की बात है। इसके बाद सरकार ने सख्ती से निपटने का निर्णय किया। गांधी सहित कई नेताओं को गिरफ्तार किया गया। वो गांधी जी को रिहा भी कर दिया क्योंकि उनकी तबीयत खड़ाई खराब हो रही थी। बाद में भी उन्होंने यह आंदोलन जारी रखा। इसके बाद क्या हुआ, धीरे धीरे विभाजन आदि की भी बात हवा की तरह फैल गई कि देश का विभाजन होगा। सांप्रदायिक हत्याएं होने लगीं। इस प्रकार की घटनाएं अगस्त 1946 में घटी तथा आखाली और त्रिपुरा पूर्व के पूर्व के क्षेत्र में अधिकांश लोग इस आतंक के शिकार हुए, मारे गए। सांप्रदायिक हत्याओं के संबंध में बेहद चिंतित होकर अपने मन में सामाजिक सद्भाव के हितों और शांति के लिए सर्वोपरि रखते हुए गांधी जी नवंबर 1946 को नोवाली गए। गांधी जी स्वयं गए और प्रत्येक गांव में पैदल दौरा किया। आगे क्या होता है, माउंटबेटन ने पर यह बोल दिया कि 3 जून 1947 की योजना घोषणा की। और पंजाब घोषणा करने के पहले ही पंजाब में तनावपूर्ण सांप्रदायिक स्थिति बन गई और माउंटबेटन की इस घोषणा ने इसमें आग में घी डालने का काम किया, यानी हत्याएं और बढ़ने लगीं विभाजन की बात सुनकर। तो पंजाब में हत्याएं, फिर प्रतिशोध में और हत्याएं होने थी बदले की भावना से। ये हत्याओं की आग दिल्ली में भी भड़क उठी और 15 अगस्त आदि जब देश आज़ाद हुआ तो इस दौरान भारी सांप्रदायिक तनाव भी हुआ। और उसके बाद क्या होता है, गांधी जी कलकत्ता छोड़कर दिल्ली पुनः वापस आ जाते हैं और यहाँ पर जो कि कुछ ना कुछ चल रहा था, अल्पसंख्यकों और शरणार्थियों के पुनर्वास के लिए गांधी जी खूब कह रहे थे कि जो पाकिस्तान आदि से लोग आए हैं उनकी रक्षा की जाए, उनको स्थान दिया जाए, भाईचारा कायम हो। और उन्होंने इसके लिए उपवास भी किया, जिम्मेदारी के लिए धरना आदि। इसके बाद 30 जनवरी 1948 को गांधी जी ने प्रार्थना, प्रातःकालीन प्रार्थना की, अपनी दिनचर्या की शुरुआत की। नियमित मध्याह्न विश्राम के पश्चात गांधी जी एक दर्जन व्यक्तियों से साक्षात्कार किया। लोग उनसे बात कर रहे थे और उसी दौरान क्या होता है, अपनी पुरानी इंगरसोल घड़ी पर दृष्टि डाली। इंगरसोल घड़ी थी, उन्हें पता चला कि पाँच बजकर दस मिनट हो चुके हैं। उठ खड़े हुए और वहाँ पर बैठे सरदार वल्लभ भाई पटेल से विदा ली और कहा, मेरी प्रार्थना सभा में जाने का समय हो गया है। और वो वहाँ से चले गए और प्रार्थना सभा पर वहाँ नाथूराम गोडसे ने वहाँ उनको गोली मार दी और वहाँ पर उन्होंने देश की आज़ादी के लिए लड़ते हुए, देश के लोगों की रक्षा के लिए, सांप्रदायिक सौहार्द के लिए, छुआछूत के निवारण के लिए काम करते हुए अपनी जान दे दी और उनके मुख से निकला हे राम। ऐसे महात्मा गांधी जी, हम उनको श्रद्धांजलि देते हैं। नमस्कार।